नमस्कार, मैं कुसुम प्रसाद आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ। डियर स्टूडेंट्स, आप सभी तैयार हो जाइए संस्कृत पढ़ने के लिए, समझने के लिए, क्योंकि हमारा जो ये लाइव सेशन है, ये जो सेशन है, ये जो सत्र है, वो कक्षा नौ के विद्यार्थियों के लिए संस्कृत का है। और इसमें हम क्या पढ़ने वाले हैं, कौन सा पाठ होगा, वो भी हम आपको बता देते हैं। हमारा आज का पाठ है चित्रवर्णनम्, यानी चित्र के माध्यम से हम किस तरह से संस्कृत को समझ सकते हैं, वही बताएंगे हमारे आज के एक्सपर्ट। और हमारे एक्सपर्ट स्टूडियो में उपस्थित हो गए हैं और सर से मैं मिला देती हूँ। सर हैं doctor Ved Prakash Mishra sir. Sir, आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के इस सत्र में।
धन्यवाद मैम।
नमस्कार। सर हैं भारतीय शिक्षा बोर्ड में एजुकेशन ऑफिसर। तो सर बताएंगे विस्तार से इस चैप्टर के बारे में, इस पाठ के बारे में क्या कुछ है, लेकिन हम आपको बता देते हैं हमारे माध्यम किस तरह से आप अपने feedback, अपनी प्रतिक्रियाएं हम तक पहुंचा सकते हैं। तो स्टूडेंट, आप हमें कॉल कर सकते हैं हमारे फ़ोन नंबर के माध्यम से। हमारा फ़ोन नंबर आप नोट कीजिए। फ़ोन नंबर है आठ आठ शून्य शून्य चार चार शून्य पाँच पाँच नौ पर। और यदि आप हमें ईमेल के माध्यम से अपनी feedback, अपनी प्रतिक्रियाएं भेजना चाहते हैं तो आप उसे नोट डाउन कीजिए। हमारा ईमेल आईडी है D T H dot class nine at the rate C I E T dot N I C dot I N पर। तो ये तो थे हमारे विभिन्न माध्यम किस तरह से आप अपनी feedback, अपनी प्रतिक्रियाएं हम तक पहुंचा सकते हैं। और इस सत्र को शुरू करने से पहले हम बहुत ही इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट जी ट्वेंटी से रिलेटेड साझा करना चाहते हैं। We are proud that India assumed the G20 presidency and will convene the G20 Leaders Summit for the first time in the country in 2023. A nation deeply committed to democracy and multilateralism, India G20 presidency would be a watershed moment in our history as it seeks to play a very important role by finding pragmatic global solution for the well-being of all. And in doing so, manifest the true spirit of Vasudhaiva Kutumbakam or the world is one family. तो आइए शुरुआत करते हैं इस सत्र की। हमारी ये सत्र में हम आज बात कर रहे हैं कक्षा नौ के विद्यार्थियों के लिए संस्कृत की। तो रुख करते हैं डॉक्टर वेद प्रकाश मिश्रा सर की तरफ और जानते हैं इस पाठ के बारे में, चित्रवर्णनम्।
हाँ, चित्रवर्णनम् आपने बताया, चित्रों का वर्णन नाम से ही ये पता चलता है।
जी। हम्म।
सामान्यतः आप देखते हैं जब भी हम कुछ अपने सामने देखें, हमारे समक्ष कोई चित्र हो या हमारे कल्पनाओं में उभर रहा चित्र हो, दोनों हो सकता है। आँखों के समक्ष होना और हमारी कल्पनाओं के समक्ष होना, विचार दोनों में आते हैं और उन दोनों ही प्रकार के विचारों को कहने के लिए हम लिखने का माध्यम अपना सकते हैं या बोलने का माध्यम अपना सकते हैं। इसी विषय को लेकर के आज हम आगे के पाठ को पढ़ेंगे कि चित्रों को किस प्रकार से हम प्रस्तुत करें या चित्रों के माध्यम से हम भाषा की अभिव्यक्ति कैसे करें। सर्वप्रथम आज बुद्ध पूर्णिमा है, तो सभी छात्रों को बुद्ध पूर्णिमा की शुभकामनाएं। यह बुद्ध पूर्णिमा हमारे लिए अत्यंत प्रेरणा स्रोत है, हमें जीवन में बौद्धिक क्षेत्र में कार्य करने के लिए नितांत उपयोगी है। महात्मा बुद्ध के जीवन में अनेक परिवर्तनों के साथ-साथ जो हमने एक विशाल परिवर्तन देखा, उन्होंने एक मानव धर्म जो शांति, शांति को अपना करके संपूर्ण समाज में परिवर्तन की क्रांति कर गए। तो ऐसे ही हम अपने जीवन में एक भी चीज़ को यदि अपना लेते हैं तो वो हमारे लिए एक ऐसा साधन बनता है जो संपूर्ण जीवन को परिवर्तित कर देता है, जो संपूर्ण जीवन के वृत्त को अमर कर देता है। हम चित्रवर्णनम में एक उदाहरण के साथ आरंभ करेंगे कि हम संस्कृत को व्यवहार में करने के लिए छोटे-छोटे शब्दों के द्वारा कैसे बड़े-बड़े वाक्यों का निर्माण कर सकते हैं। आपने खाली आसमान देखा होगा, उसमें मेघों की अलग-अलग आकृतियां होती हैं। वर्षा के बाद या पूर्व में आप देखेंगे कोई सफ़ेद हाथी जैसा दिखाई पड़ता है, कभी घोड़े की आकृति दिखाई पड़ती है। वह हमारे समक्ष होता है। हम अपने घर में बैठकर कोई चित्र देखते हैं, उसमें कुछ भी हो सकता है, कोई घर है, घर के पीछे तालाब है, बच्चे खेल रहे हैं, सूर्योदय हो रहा है, या घोड़े दौड़ रहे हैं, या किसी ईश्वर की प्रतिमा है। हम स्लाइड के माध्यम से देखेंगे कि इसमें यदि कोई चित्र है, उस एक चित्र को देखने के बाद आपके मन में अनेक विचार आएंगे, अलग-अलग प्रकार के भाव होंगे। उन भावों को आप व्यक्त कैसे करेंगे, उसका कोई माध्यम होगा और वह माध्यम है आपकी भाषा। चाहे मौखिक रूप में आप बोलें अथवा लिखित रूप में, लिपि के रूप में उसे आकृति दें, जो दूसरों तक आपके विचारों को पहुंचाने का साधन होता है। परीक्षा में भी चित्रवर्णनम या चित्र का वर्णन करो, ऐसा प्रश्न पूछा जाता है। आप बोर्ड का एग्ज़ाम देंगे उसमें भी, या अतिरिक्त परीक्षाओं में जो प्रतियोगी परीक्षाएं होती हैं उनमें भी इस तरह के प्रश्न होते हैं कि इस चित्र के बारे में आप अपने विचार रखें, इस चित्र को देखें और इसके बारे में आप लेखन करें। तो जो अभी आप स्लाइड में देख रहे हैं यह एक अभ्यास की क्रिया है। इस कर्सर के नीचे आप देख रहे हैं कि कुछ चित्र लगे हुए हैं। इन चित्रों को देख करके अगर हम आपसे बात करें तो आप बहुत सारी बातें बोल सकते हैं। जैसे दो कबूतर हैं, आपसे बात करूं कि ये कबूतर क्या कर रहे हैं, आपके मन में विचार होगा एक कबूतर संदेश लेकर के आया है, दूसरे को कान में सुना रहा है। आपके मन में ऐसा विचार हो सकता है। हो सकता है कोई बच्चा दूसरी बात बोले कि हाँ, वो खेलने के लिए आपस में बातें कर रहे हैं, क्योंकि कबूतर शांति का संदेश है। आपने कथाओं में सुना होगा कि कबूतर समाचार लेकर के जाते हैं। कोई तीसरा व्यक्ति उसे कह सकता है वो आलाप कर रहे हैं। ऐसे ही दूसरे चित्र में आप देखेंगे एक प्रतिमा, एक मुख की आकृति दिख रही है। मुख की आकृति को देख करके आप कहेंगे गौतम बुद्ध की आकृति है। यद्यपि आपने गौतम बुद्ध को नहीं देखा, महात्मा बुद्ध को आपने नहीं देखा, लेकिन फिर भी आप प्रतिमा के आधार पे जैसा आपने कहीं देखा है, जैसी आकृति आपके मस्तिष्क में बनी हुई है, उसे देखते हुए आप यह कहेंगे, क्योंकि इस प्र-, यह इस प्रकार की मूर्ति है। ऊपर आप घंटे देख रहे हैं, दो घंटी घंटियां टंगी हुई हैं, कुछ पत्ते हैं।
लोगों का समुदाय, एक भीड़ आप देख रहे हैं। इधर एक व्यक्ति है जो आगे की तरफ जा रहा है, लेकिन उसका पृष्ठभाग हमारे सामने है। आप कह सकते हैं कि यह व्यक्ति संसार से विमुख हो रहा है, संसार की माया से परे होकर के कहीं अन्यत्र जा रहा है। कोई सामान्य देखेगा, कहेगा जंगल की ओर जा रहा है। ये सारी बातें हमने आपसे हिंदी भाषा में बोली। अगर यही बात मैं आपसे संस्कृत में करूं, मम पुरतः एकं चित्रमस्ति, दृश्यपटले यच्चित्रं दृश्यते तस्मिन् चित्रे बहुप्रकारकाणि चित्राणि सन्ति। तत्र घण्टा दृश्यते, मुखाकृतिः दृश्यते, कपोतौ दृश्येते, पत्राणि दृश्यन्ते, जनानां सम्मर्दः दृश्यते। एवमेव एकः सन्न्यासी अथवा एकः त्यागी पुरुषः संसारस्य मायां विमुच्य अन्यत्र गच्छति अथवा कानने गच्छति अथवा हस्ते पात्रं स्वीकृत्य तस्मिन् पात्रे यत्किमपि भवितुं शक्नोति तत् स्वीकृत्य अन्यत्र गच्छति। अपरश्च अत्र शाखावत् वृक्षस्य शाखाः अपि दृश्यन्ते। एवमेव प्रतिकृतिः दृश्यते। आप एक लोगो देख सकते हैं। तो बहुत कुछ है कहने के लिए इस चित्र को देख करके। ये बातें हमने आपसे अपने विचार में कही। एवमेव आपके अपने विचार होंगे और आप भी इन चित्रों के बारे में बहुत कुछ कह सकते हैं।
जी सर, यानी चित्रों के माध्यम से हम अ, किसी भी चीज़ को अ, समझा सकते हैं, अपनी अभिव्यक्ति अ, अपने एक्सप्रेशन, अपने आप को उस चित्र को देखकर हम एक्सप्रेस कर सकते हैं। सबके अपने-अपने विचार हो सकते हैं सर।
बिल्कुल हो सकते हैं। और कुसुम जी, सबसे अच्छी बात यह है कि चित्रों के माध्यम से यदि भाषा सीखी जाए तो बड़ी सहज हो जाती है।
किसी जैसे किस जी। हम्म। बिल्कुल।
मैं आपको आ, कुछ चित्र दिखाऊंगा, उन चित्रों को आप देखेंगे, उन चित्रों को देखने के बाद छोटे-छोटे वाक्यों का आप निर्माण कर सकते हैं।
जी।
आ, संस्कृत के हम आपको कुछ शब्द देंगे, उन शब्दों के आधार पे आप नवीन वाक्यों की रचना कर सकते हैं।
बिल्कुल।
तो भाषा को सीखने का एक साधन चित्रवर्णन अच्छा सा उदाहरण हो सकता है और सहज, क्योंकि भाषा को यदि व्याकरण की दृष्टि से आप देखेंगे, भाषा को परिष्कृत रखने का साधन व्याकरण है अवश्य, लेकिन भाषणात् भाषा, भाषा कथम आगच्छति? भाषणात्, व्यवहारात्।
वयं व्यवहारं कुर्मः चेत् भाषायाः तदेव प्रयोजनं। तर्हि चित्रं दृष्ट्वा वाक्यानि कथं रचयामः, चित्रमाध्यमेन भाषायाः अवगमनं कथं कुर्मः इति अद्य वयं पश्यामः, पठामः, लिखामश्च। हम देखेंगे, पढ़ेंगे और लिखेंगे।
जी।
इस स्लाइड में आप देखेंगे कि कुछ, अ, बच्चे खेल रहे हैं। सूर्योदय का चित्र है। ऊपर मंजूषा लिखा आप देख रहे होंगे। मंजूषा शब्द प्रयोग किया जाता है एक बॉक्स के अर्थ में। जो बक्सा होता है उसे मंजूषा कहते हैं। मंजूषा यही है जो आप एक चार खाने के डिब्बे के अंदर कुछ शब्द देख रहे हैं, ये मंजूषा के अंदर रखे हुए शब्द हैं।
जी।
आपको इस तरह की कई स्लाइड्स आज देखने को मिलेंगी और ये जो दिए हुए शब्द हैं ये संकेत हैं। संकेत क्या हैं? आप संस्कृत भाषा को यदि नहीं जानते हैं तो इन शब्दों के माध्यम से आप इस चित्र को देख करके कुछ वाक्य बनाइए, ऐसा प्रयास होना चाहिए। जैसे बालः, दूसरा शब्द है पश्यतः, तीसरा पुनः बालः, बालौ कर सकते हैं। वृक्षः, हरितः, पुष्पे, पादपाः, पत्राणि पश्यन्ति। बालः एक वचन है, इसको बहुवचन में यदि परिवर्तित करें बालाः माने लड़के, बालाः पश्यन्ति, हमने दो शब्दों का चयन किया और एक नंबर लिखा, उसके आगे लिख दिया बालाः पश्यन्ति, मतलब बच्चे देखते हैं। पादपाः अर्थात वृक्ष, कई वृक्ष हो तो उन्हें पादपाः बहुवचन का प्रयोग करेंगे। एक वृक्ष है तो वृक्षः। अब इस चित्र को देखें, कुछ क्रियापदों को आप प्रयोग में लेते हुए इसका पूरा वर्णन कर सकते हैं। कैसे? पादपाः सन्ति, वृक्ष हैं। पादपाः सन्ति अर्थात वृक्ष हैं। बालः, बालः यहाँ पे दोलाह शब्द योजित करके, जैसे ये झूला है तो बालौ दोलायाम स्तः, दो बालक झूले पर हैं। वृक्षः अस्ति, अस्ति सन्ति ये कुछ क्रियापद हैं, है के लिए प्रयोग होते हैं एक वचन और बहुवचन के लिए। इनका प्रयोग सामान्यतः आप करके बहुत अच्छे से भाषा का अवगमन कर सकते हैं। जैसे सूर्य चित्र में आपको दिख रहा है तो सूर्यः उदेति, सूर्यः अस्ति, सूर्य है। इसमें जोड़ दीजिए चित्रे सूर्यः अस्ति, चित्र में सूर्य है।
हम्म।
चित्रे मेघः अस्ति, चित्र में बादल है, मेघ है।
हम्म।
चित्रे चटकाः सन्ति, चित्र में चिड़ियां हैं, बहुत सारी चिड़ियां हैं, तो चटकाः सन्ति। चित्रे तडागः अस्ति, चित्र में तालाब है। उत्तमं चित्रम अस्ति, यह चित्र बड़ा सुंदर है।
हम्म।
चित्रे पुष्पाणि सन्ति, चित्र में पुष्प हैं, बहुत सारे फूल हैं। बालः योगम करोति, बालक योग कर रहा है। बालौ योगम कुरुतः, दो बालक योग कर रहे हैं। इस तरह आपने देखा कि चित्र में आपको जो जो दिख रहा है वो आप एक छोटे-छोटे वाक्यों में बोल गए। ये आपकी अभिव्यक्ति है। इसके अतिरिक्त भी अभिव्यक्ति हो सकती है। जैसे यहाँ पे एक गिलहरी दिख रही है, चित्रे चिक्रोडः अस्ति। जिन शब्दों के या जिन चित्र में जो वस्तुएं दिखाई पड़ रही हैं, यदि उनके नाम पता नहीं है तो आप डिक्शनरी की सहायता ले सकते हैं। शब्दकोश, ऑनलाइन शब्दकोश भी बहुत सारे उपलब्ध हैं और ऑफलाइन भी पुस्तकें मिलती हैं, तो उनकी सहायता से आप शब्दकोश अपनी समृद्ध कर सकते हैं, अपने शब्दकोश को बढ़ा सकते हैं।
जी।
वृक्ष में आपको फल दिख रहे होंगे तो वृक्षे फलानि सन्ति, एक फल है तो फलम अस्ति। इस तरह इस चित्र के बारे में आप और कुछ जो जो सोच सकते हैं कि ये एक उद्यान है, ये एक पहाड़ी है, यहाँ बच्चे खेलने आते हैं, सुबह आते हैं, सुबह का समय है, बहुत कुछ इस चित्र में बोला जा सकता है। ऐसे ही आप इस चित्र में देख रहे होंगे, प्रायः सबके घरों में यह चित्र उपलब्ध होता है, नहीं तो कहीं न कहीं मंदिर में या बाजार में आप फोटो फ्रेमिंग की दुकान में चित्र जरूर देखे होंगे। श्री कृष्ण अर्जुन को गीता का उपदेश दे रहे हैं, दोनों तरफ सेनाएं खड़ी हैं।
इसके बारे में कुछ शब्द मंजूषा में रखे हुए हैं। इन शब्दों को देख करके हमें वाक्य विन्यास करना है। क्या-क्या वाक्य विन्यास हो सकता है, जरा देखें। महाभारतम, महाभारत से संबंधित यह चित्र है, इसलिए महाभारतम शब्द। श्री कृष्णः अर्जुनाय युद्ध समये उपदेशान् मोहात् ददाति कर्तव्य पालनम युद्धाय सन्नद्धः। ये शब्द हैं। इन शब्दों के प्रयोग से आप एक एक वाक्य बनाइए। जैसे श्री कृष्णः अर्जुनाय, श्री कृष्णः अर्जुनाय उपदेशान ददाति। श्री कृष्ण अर्जुन के लिए उपदेश देते हैं। चित्र में यही है ना, श्री कृष्ण अर्जुन को उपदेश दे रहे हैं। एतत् चित्रम महाभारतस्य अस्ति अथवा महाभारत युद्धस्य अस्ति। ये चित्र महाभारत के युद्ध के समय का है। कर्तव्य पालनम, अर्जुनः कर्तव्य पालनं करोति। अर्जुन अपना कर्तव्य पालन करता है। अर्जुनः मोहात् युद्धं न करोति। अर्जुन मोह के कारण युद्ध नहीं कर रहा क्योंकि उसके स्वजन संबंधी लोग वहां हैं। ये तो इन शब्दों के माध्यम से आप व्यवहार कर रहे हैं। कुछ चीजें हैं जो आपको इस चित्र में दिख रही हैं जो प्रायः होती हैं, जैसे चित्रे आकाशः अस्ति, चित्र में आकाश है। चित्रे रथः दृश्यते, चित्र में रथ दिखाई पड़ रहा है। चत्वारः श्वेत अश्वाः सन्ति, चार श्वेत अश्व हैं। श्रीकृष्णः रथे आरूढ़ः अस्ति, श्री कृष्ण रथ में चढ़े हुए हैं। रथस्य उपरि ध्वजः या रक्तध्वजः अस्ति, रथ के ऊपर लाल ध्वजा है।
एकस्मिन् क्षेत्रे हस्तिसेना वर्तते, हाथियों की सेना है। अपरस्मिन् क्षेत्रे अश्व सैनिकाः सन्ति, दूसरे क्षेत्र में घोड़े के सैनिक हैं या घुड़सवार सैनिक हैं। तो इस तरह से आपने देखा कि इस चित्र में बहुत सारी चीजें हैं और आप आठ दस शब्दों के द्वारा या पदों के द्वारा, जैसे अस्ति, सन्ति, वाम भागे, दक्षिण भागे, उपरि, अधः, श्रीकृष्णः, अर्जुनः, महाभारतम, इन सारे शब्दों के माध्यम से इस चित्र के बारे में आप पांच से दस वाक्य बहुत सहज बना सकते हैं। कृष्णस्य पीतम धौत वस्त्रम या कृष्णस्य वस्त्रम पीतम अस्ति, कृष्ण का कपड़ा पीला है। इस तरह आप इस चित्र के बारे में अपनी बातें कह सकते हैं। एक बहुत ही मनमोहक चित्र आप देख रहे हैं। इस चित्र से आप प्रतिदिन सामना करते हैं, कहीं विद्यालय के प्रांगण में अथवा उद्यान में, पार्क में आप खेलने जाते हैं, अपने मम्मी पापा के साथ कहीं घूमने जाते हैं, तो आप देखते होंगे कि ऐसा दृश्य आपको जरूर दिखाई पड़ता है। तो एतत् चित्रम कथमस्ति? एतत् चित्रम उत्तमम अस्ति। यह चित्र कैसा है? उत्तम है। यह तो सभी चित्रों के लिए आप प्रयोग कर सकते हैं कि यह चित्र कैसा है, एतत् चित्रम उत्तमम चित्रम अस्ति। अच्छा हाँ, यदि उत्तम नहीं है तब क्या कहेंगे? तो उत्तमम नास्ति, एतत् चित्रम उत्तमम नास्ति, यह चित्र उत्तम नहीं है। लेकिन यदि कहेंगे उत्तम नहीं है तो बताना पड़ेगा क्यों नहीं है, किमर्थम, कथम नास्ति, चित्रे का समस्या, एतत् सर्वं प्रतिपादनीयं भविष्यति। अस्मिन् चित्रे किं किम् अस्ति भवन्तः चिन्तयन्तु। पश्यतु, अत्र बालाः सन्ति, अत्र अस्मिन् चित्रे बालाः सन्ति, बच्चे हैं। अस्मिन् चित्रे बालाः सन्ति, आपका एक वाक्य ऐसे ही तैयार हो गया। अस्मिन् चित्रे बालाः क्रीडन्ति, खेलनं कुर्वन्ति अथवा खेलन्ति, बच्चे खेल रहे हैं।
आपको यदि संस्कृत शब्द बोलने नहीं आती है या आपको संस्कृत का शब्दकोश आपके पास नहीं है तो मंजूषा से ले लीजिए। ये मंजूषा जो देख रहे हैं, इन शब्दों के माध्यम से आप निर्माण कर सकते हैं। जैसे उद्यानम, एतत् उद्यानम अस्ति, यह उद्यान है, यह पार्क है, ये तो आप सहज बोल सकते हैं, आपका एक वाक्य बन गया। बालः चित्ररंजनम करोति, करोति क्रियापद आप यहाँ देख रहे हैं, और वह चित्रम रचयति, ऐसा कर सकते हैं, बालः चित्रम रचयति, एक बच्चा है जो चित्र बना रहा है। बालौ क्रीडतः, दो बच्चे खेल रहे हैं। अत्र बालाः क्रीडन्ति, इधर तीन बच्चे खेल रहे हैं। अत्र पुष्पाणि सन्ति, यहाँ पे कई पुष्प हैं। अत्र वृद्धौ उपविष्टः तिष्ठतः, दो वृद्ध लोग बैठे हैं। मेघाः सन्ति, वृक्षः अस्ति। इस तरह आप इन पदों की सहायता से वाक्यों का निर्माण कर सकते हैं। ऐसे ही एक विद्यालय का दृश्य है, इसमें भी या क्रीड़ांगण का दृश्य है, बच्चे खेल रहे हैं। यहाँ भी आपको पिछले चित्र में आई हुई वस्तुएं देखने को मिल रही होंगी। थोड़ी दूर पर एक घर दिख रहा है, गृहम अस्ति, दूरे गृहम अस्ति, दूरे वृक्षाः सन्ति, माता पितरौ स्तः, बालौ स्तः, बालाः क्रीडन्ति। आपका पूरा वाक्य हो गया।
जी।
इसी तरह ये मार्केट का दृश्य है, सब्जी मंडी है। शाकापणम अस्ति, एतत् किम् अस्ति? शाकापणम, शाका नाम आपणम, शाकापणम।
जी, तो जी बिल्कुल सर, इस तरह से हमारे स्टूडेंट्स इस चित्र को देखकर अपने वाक्य बना सकते हैं और ईज़िली ही संस्कृत को सीख सकते हैं और संस्कृत का आनंद ले सकते हैं।
तो शाक विक्रेता, हाँ बिल्कुल,
सर आप यहाँ आए और हमारे स्टूडेंट्स एंड लर्नर्स को इतनी रोचक बातें बताई इस पाठ के माध्यम से, आपका बहुत बहुत धन्यवाद सर।
धन्यवाद।
डियर स्टूडेंट्स एंड लर्नर्स, जाने से पहले हम एक बार आपको बता दें कि NCERT टेक्स्ट बुक्स उपलब्ध हैं और यदि आप लोगों में से अभी कुछ बच्चों के पास हैं और कुछ लोग चाहते हैं कि NCERT की बुक्स उपलब्ध हों तो आप ज़रूर वेबसाइट पे विजिट कीजिए। NCERT text books for 2023-24 are available throughout the country. These textbooks may be purchased directly from NCERT sale counters located at New Delhi, Ahmedabad, Bengaluru, Guwahati and Kolkata. And these sales counter will be functional on all the weekdays including gazetted holidays, Saturdays, Sundays from 9:30 a.m. to 6 p.m. And you may place order for the books online from our website ncertbooks.nic N C E R T, uh, pardon, N C E R T books dot N C E R T ncert.gov.in, and these books will be delivered at your doorstep without any delivery charges. And if you want the soft copy of the books in PDF version, you can also download for free from NCERT and Dish, uh, Diksha and ePathshala website and mobile app. So dear students and learners, please visit the website ncert.nic.in to know more about the authorized vendor. तो ये थे हमारे, अ, सूचना NCERT बुक से संबंधित। तो आप ज़रूर वेबसाइट को विज़िट कीजिए और आपको अपनी सारी बुक्स एक ही जगह मिल जाएंगी जो भी आपको चाहिए। और फिलहाल हमें आपसे आज्ञा लेना चाहेंगे, लेकिन आप बने रहिए ई विद्या चैनल पर, क्योंकि अभी बहुत सारे ज्ञानवर्धक और रोचक सत्र हैं। तो हमें दीजिए इजाज़त, नमस्कार।